इस वीडियो में हम देखेंगे कि एडमिशन के टाइम जो आपने सिग्नेचर दिया था, अगर आप अभी भूल चुके हो तो उसे आप कैसे फाइंड कर सकते हो और अपना सिग्नेचर आप कैसे चेंज कर सकते हो ये भी देखेंगे। देखो, सिग्नेचर जो होता है एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आप सिग्नेचर भूल जाते हो NIOS में और ऑफलाइन जाते हो कोई सर्टिफिकेट अप्लाई करने के लिए, और जब आपसे सिग्नेचर मांगे जाते हैं आपके डॉक्यूमेंट पे, जैसे कि आधार कार्ड पे मांगे जा सकते हैं या अदर कोई सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट आप देते हो और उसमें अगर आपको सिग्नेचर आप गलत करते हो, जो आपने दे रखा है वो नहीं करते हो, तो आपका जो डॉक्यूमेंट है वो verify नहीं होता है और जो भी आप मार्कशीट मान लो लेने जा रहे हो तो वो आपको अप्रूवल ही नहीं मिलता है। तो सिग्नेचर जो है आपका मस्ट है। और यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि आप सिग्नेचर कैसे देख सकते हो, और अगर आप सिग्नेचर बिल्कुल ही भूल चुके हो करना तो उसे आप कैसे मतलब चेंज कर सकते हो, नए सिग्नेचर को कैसे अपलोड कर सकते हो, ये देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे आप देखोगे कि मैंने NIOS सर्च कर रखा है और हमें स्टूडेंट लॉगिन करना है। सिंपली स्टूडेंट लॉगिन पर क्लिक करेंगे, ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे यूज़र आईडी और पासवर्ड का ऑप्शन मिलता है। अगर आपको पता है यहाँ पे डालोगे, कैप्चा डाल के लॉगिन कर लोगे। नहीं पता है तो क्या करना है, लॉगिन बाय रेफरेंस नंबर और रोल नंबर, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखोगे कि आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको रेफरेंस नंबर और रोल नंबर का ऑप्शन मिल रहा है, तो दोनों में से कोई एक यहाँ पे डाल दोगे और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ वाले कॉलम पर क्लिक करके अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करोगे। मैनुअली भी टाइप कर सकते हो, ये ले लेगा। फिर आपको कैप्चा डालना है इस कॉलम में और सिंपली आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद ये आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। पहला बॉक्स ही आपको मिलता है एप्लीकेशन स्टेटस का। इसी में आपको एक ऑप्शन मिलता है रिव्यू फॉर्म का। इस पर आप क्लिक करके आप ये देख सकते हो कि एडमिशन के टाइम आपने कौन-कौन से डॉक्यूमेंट दिए थे, ठीक है, और क्या डिटेल आपने फिल करी थी एडमिशन के टाइम, सब चीज़ यहाँ पे आप देख देख सकते हो। तो हम रिव्यू फॉर्म पर क्लिक करेंगे और देखोगे कि ये सारी डिटेल आपके सामने है। और सिग्नेचर के लिए आपको क्या करना है, सबसे नीचे आना है और यहाँ पे आप देखोगे कि आपका फ़ोटो, आधार कार्ड जो भी है, और ये हमारा सिग्नेचर है जो हमने एडमिशन के टाइम अपलोड किया था।